हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केड़ेकर है मैं मनोविकार सेख्सरोग सम्मोहन और वैसरम की तग्ये हूँ मैं आज आपसे बात करने वाला हूँ बिलीफ के बारे में विश्वास क्या होता है कि जो हमको चाहिए उसके ओपर हमारा विश्वास होगा तो वो मिलेगा एक बार बोला है कि whatever your mind can conceive and believe you will achieve आपका mind आपका मन जिसको जनम देगा और जिसके ओपर विश्वास करेगा वो आपको मिल जाएगा और किसे ने बोला है कि if you think you can you will if you think you cannot you will not both ways you are right यदि आपको ऐसा लगता है यदि आपका ऐसा विश्वास है कि आप वो कर सकते है तो आप कर सकेंगे यदि आपको ऐसा लगता है कि आप नहीं कर सकेंगे तो आप नहीं कर सकेंगे आप दोनों बाजू सही है तो आपको क्या चाहिए वो देखो और आपका उसके उपर विश्वास पक्का होना चाहिए यह आपका विश्वास ही नहीं है आपका खुद का विश्वास नहीं है तो आपको मिलेगा नहीं मर हमको क्या चाहिए यह हम न सोचते को लोग हमारे से क्या expect करते हैं वह साम भीयो करते हैं कि लोगों को क्या चाहिए मेरे से अब लोगों को क्या चाहिए लोगों को तो बहुत कुछ चाहिए और लोगों को तो बहुत कुछ नहीं चाहिए लोग क्या कहेंगे लोग क्या कहेंगे यह साम करेंगे तो हम कुछ भी नहीं कर सकेंगे लोगों ने कुछ भी मतलब बोला कि मैंने कौन सा ड्रेस पहनना चाहिए लोग क्या बोलेंगे मैंने क्या खाना चाहिए लोग क्या बोलेंगे मैंने कुंसी नुकरी करना चाहिए लोग क्या बोलेंगे तो मैंने मेरा कंट्रोल लोगों के हाथ में दिया तो फिर तो मेरा जिनाई मुश्किल हो जाएगा यह दुनिया में कोई भी चीज सही नहीं है और कोई भी चीज गलत नहीं है आपको क्या लगता है? उसके उपर है Like nothing, nothing under the sun is good or bad ये सूरज के नीचे कोई भी चीज सही या गलत नहीं है nothing under the sun is good or bad, right or wrong अच्छी या बुरी नहीं है या सही या गलत नहीं है It is your view towards it that makes it so आपका दुष्ट्री कोन कैसा है उसके तरफ देखने का आपका बिलीव कैसा है वहाँ से वह ऐसी हो जाएगे तो कोई भी चीज सही नहीं है गलत नहीं है कोई भी चीज सत्के नहीं है असत्के नहीं है कोई भी चीज अच्छी नहीं बुरी नहीं है आप उसको किस नजर से देखते हो आपका विश्वास क्या है वहां से वो चीज अच्छी या बुरी बनती है यह बार हम क्या करते कि लोग लोगों के देखते रहे हैं और वहां से लोग हमको जैसा कंट्रोल कर रहे हैं इसा समझ के लोगे जो लोगा आपके बारे में कुछ कहते हैं तो उनको कितना मान सlike देने वो रोग का मीठेक्डूना वक्ते हैं नि बड़ता की उनको बहुत ही बीजी है कार्यमंगन लोग है जो बहुत बड़े लोग है वो इतना बीजी और इतना बड़े है कि उनको आपके बारे में सोचने के लिए टाइम ही नहीं है जो बहुती चिल्लर रिका में रोग है कि जो टाइम पास कर रहे है और जो ग्वासिपिंग कर रहे है आपके बारे में तो वो कुछ भी बोलेंगे तो भी आपको जरूरत नहीं कि उनके तरफ आपने ख्याल देना चाहिए क्योंकि उनका विचारित्ता महत्वका है नहीं आप इसमें मगन है कि लोग मेरे बारे में क्या सोच रहे है और लोग उसमें व्यास्ता है कि आप उनके बारे में क्या सोच रहे है तो लोग क्या सोच रहे है वो सोच रहे मत लोगों को क्या चाहिए वो सोच रहे मत आपको क्या चाहिए क्योंकि लोग तो कुछ भी बोलते है वो गदे की कहानी और बाप बेटी की कहानी आपको मालू है कि एक बाप और बेटा वो एक गदा खरिते है शहर से और अपने गाउ के तरफ आते रहते है तो गदा चल रहा है दूनों बाप बेटी भी चल रहे है पैदल तो कुछ लोग उनको मिलते हैं कोले कैसे एडे लोग ह यह के लिखे के ऊपर कि बैट सकता ना कोई नो कोई वैक्ति और चल सकता है तो ख hm आकिल आकिलों कैसे शोस सुनके फिर उसका जो पिताजी रहता है यह भू भू कि बबटा बेच के ऊपर बैक्ठाइब मेट जाता है अच्छा नहीं किया मैंने मेरे बच्चे को गदे के ओपर बिठाना चीए वो उतर जाता है गदा बैठ जाता है पिर कुछ समय बाद में और देहात आता है वहां देहात के लोग उनको मिलते हैं कैसा लड़का है बुड़ा बाब है उसको पैदल चला रहा है और खुड गोड मत करो क्यों कि लोग अपना समय खराब कर रहे है कि लोग उनके बारे में क्या सोच रहे है या आप उनके बारे में क्या सोच रहे है आपको क्या विश्वास है आप क्या हासिल करना चाहते है आपको क्या चाहिए वह यह आप डिसाइड करते है आपकी अंतरमन की आवाज क् आप पूरा उसके उपर कूच जाओ अपना सव टक्का नहीं 110 टक करो एक हजार एक टक का उसमें लो पूरी कृति करो फोकस रखो आपको जो भी चाहिए हो जो जरूर मिल जाएगा ऐसे काफी सारे लोग होंगे कि वह सक्सेस के लिए तरपते होंगे सक्सेस मिलता नहीं होंगा और यह जो भी मनने बता हैं पॉइंट इसमें अटके होंगे आप जरूर यह वीडियो उनको शेर कीजिएगा आपके वाटसेप ग्रूप के उपर फेस्बूक के उपर आप जरूर शेर करो सबस्क्राइब करो थैंक्यू बेरी मच्छ